Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम इस ब्यूटीफुल से KNITTING PATTERN को बनाना सीखेंगे। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, केवल सिक्स रो का यानी कि छः सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है। आप इस डिज़ाइन को अपने किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो, यानी कि जेंट्स स्वेटर पे बना सकते हो, LADIES कार्डिगन पे इस डिज़ाइन को बना सकते हो, गर्ल्स स्वेटर में या बॉयज़ स्वेटर में, किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। देखिए, ये इसका बैक साइड है, उल्टी तरफ से ऐसे दिखता है और ये इसका है फ्रंट साइड। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फंदे हमने फोर के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि चार फिर चार फिर चार फिर चार, इस तरह से हमने फंदे लेने हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे मैंने सोलह फंदे लिए हैं, चार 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 के हिसाब से चार बार मैंने चार चार फंदे डाले हैं, टोटल ये सोलह फंदे हैं। आपने भी इसी तरह से फंदे लेने हैं, चार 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 करके, ठीक है। तो पहली सिलाई बनाएँगे हम सीधी तरफ से। बॉर्डर बनाने के बाद रो वन राइट साइड, पहला फंदा एस स्टिच से सीधा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर देंगे। इसके बाद ये डिज़ाइन चार चार फंदों में बनता है। देखिए, दो फंदे उल्टे, एक और दो, दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक और दो, टोटल ये चार फंदे हैं। देखिए, दो उल्टे और दो सीधे, इन्हीं चार फंदों को हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करते हुए जाना है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और दो, धागा पीछे करेंगे, दो सीधे। पहली सिलाई हम पूरी इसी तरह से बनाएँगे, दो उल्टे और दो सीधे। ऐसा बुनते बुनते लास्ट में देखिए तीन फंदे बचते हैं, दो उल्टे आएँगे और एस स्टिच को इसे सीधा बनाएँगे। तो पहली सिलाई इस तरह से यहाँ पे कंप्लीट होगी। दो उल्टे दो सीधे, दो उल्टे दो सीधे। दूसरी सिलाई देखिए उल्टी तरफ से, सेकंड रो रॉन्ग साइड से, पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा पीछे कर देंगे। अब देखिए दो फंदे सीधे बनाने हैं और दो फंदे उल्टे बनाने हैं। दूसरी सिलाई हमने इस तरह से बनानी है, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करके <clears throat> दो फंदे उल्टे। <clears throat> तो देखिए ये जो चार फंदे बनाए हैं, दो सीधे दो उल्टे, इन्हीं को ही हमने पूरी सिलाई पे रिपीट करना है। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, दो सीधे और दो उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। लास्ट में दो सीधे आएँगे और एस स्टिच को बनाएँगे उल्टा। तो यहाँ पे ये दूसरी सिलाई पूरी हुई। तीसरी सिलाई देखिए सीधी तरफ़ से। इस सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। थर्ड रो राइट साइड। पहला फंदा एस स्टिच से सीधा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़ कर देंगे, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, एक और दो, धागा पीछे कर देंगे। अब देखिए जो ये दो फंदे सीधे हैं, इनके हमने एक यहाँ से उठाना है फंदा और एक यहाँ से उठाना है फंदा। तो देखिए तीन धागा जो देखिए इस तरह से हम खींचेंगे, एक, दो और तीन। तीन धागा नीचे हमने यहाँ पे सिलाई डालनी है, एक, दो और तीन। यहाँ पे सिलाई डालेंगे और यहाँ से एक बड़ा सा लूप निकालेंगे इस तरह से। इसे हमने खूब ढीला बनाना है इस तरह से, इतना लूज हम इसे बनाएँगे। इसके बाद इन दो फंदों को सीधा बनाएँगे, एक और दो। फिर हम यहाँ से भी एक लूप बनाएँगे। इन दो फंदों के दोनों साइड से हमने बनाने हैं लूप, एक, दो और तीन। तीन धागा नीचे सिलाई डालेंगे और इतना ही बड़ा लूप बनाएँगे जितना बड़ा हमने इसे बनाया है। दोनों बराबर साइज़ के हमने बनाने हैं। तो इस तरह से दो फंदे के यहाँ पे चार फंदे हो जाते हैं। ठीक है, अब इन्हीं चार के छह फंदे जो हो गए हैं इन्हीं को ही रिपीट करना है। दो उल्टे, एक लूप बनाना है, दो सीधे और एक लूप बनाना है। इसे हमने तीसरी सिलाई सीधी तरफ़ से इस तरह से बनाना है। देखिए दो उल्टे, धागा पीछे, एक लूप बनाएँगे, एक, दो और तीन। तीन सिलाई नीचे यहाँ पे सिलाई डाल के और एक लूप बनाएँगे इस तरह से। इसके बाद इन दोनों फंदों को सीधा बनाना है। फिर से इस साइड से भी हमने तीन धागा नीचे यहाँ पे सिलाई डालनी है और एक लूप यहाँ पे इसी के ही बराबर बनाना है। इतना लूज हम इसे बनाएँगे। इसके बाद फिर से दो उल्टे, धागा पीछे, एक, दो और तीन। तीसरे होल पे सिलाई डाल के एक बड़ा सा लूप बनाएँगे। इसके बाद इन दोनों फंदों को सीधा बनाएँगे, एक, दो। सीधे फंदे के बाद यहाँ पे भी सिलाई डालेंगे और एक लूप यहाँ से बनाएँगे इस तरह से। तो इस तरह से करते करते लास्ट में यहाँ पे तीन फंदे बचते हैं, जिनमें से दो उल्टे बनाएँगे और एस स्टिच को सीधा बनाएँगे। तो इस तरह से ये यहाँ पे तीसरी सिलाई पूरी हुई। देखिए चौथी सिलाई उल्टी तरफ़ से, फोर्थ रो रॉन्ग साइड। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ़ करके दो सीधे बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब देखिए जो ये लूप हमने बनाया है इसे स्लिप करेंगे। इसके बाद दो फंदे जो उल्टे दिखाई दे रहे हैं इन्हें उल्टा बनाना है। फिर जो दूसरा लूप हमने बनाया है इसे भी स्लिप करेंगे। अब धागा पीछे कर देंगे। अब देखिए दो सीधे फंदे जो दिखाई दे रहे हैं उन्हें सीधा ही बनाना है।
एक, दो। धागा अपनी तरफ लेंगे, इस लूप को स्लिप करेंगे, दो उल्टे बनाएंगे, फिर इसे हम स्लिप करेंगे। जो ये हमने नीचे से लूप उठा के बनाया है इसे हमने स्लिप करना है। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, सीधे फंदे हमने सीधे बनाने हैं। लूप को हमने स्लिप करना है और दो फंदे जो उल्टे हैं उन्हें उल्टा ही बनाना है। धागा पीछे करेंगे, लास्ट में दो सीधे और स्टिच उल्टा। यहाँ पे ये हमारी चौथी सिलाई पूरी होती है। पांचवी सिलाई सीधी तरफ से, फिफ्थ रो राइट साइड। देखिए पहला फंदा स्टिच से स्लिप करेंगे, सीधा उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे कर देंगे। अब देखिए जो ये हमने दो फंदों पे चार फंदे बनाए हैं, इन्हें वापस हमने दो फंदा बनाना है। अब देखिए एक, दो, तीन और चार, इन चारों पे सिलाई डालेंगे और बैक लूप से यानी कि पीछे की तरफ से इस तरह से सिलाई डाल के एक फंदा बनाएंगे। फंदे हम ये चार फंदे हमने गिराने नहीं हैं। देखिए इस तरह से एक फंदा ये बनाए, इसे भी हमने लूज़ बनाना है। फिर एक बार हम पीछे से सिलाई डाल के बनाएंगे, फिर एक बार हम आगे से इन चार फंदों पे आगे से सिलाई डाल के इस तरह से धागा घुमाएंगे और चार का इस तरह से यहाँ पे बनाएंगे। चार का एक, एक बार हमने पीछे से बनाया, एक बार हमने आगे से बनाया, तो यहाँ पे चार फंदों के दो फंदे हो गए। देखिए इस तरह से फिर से इन्हीं चार फंदों को रिपीट करेंगे, दो उल्टे और चार के ये दो बनाने हैं। देखिए दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदों पे सिलाई डालेंगे, एक बार पीछे से एक फंदा बनाएंगे इस तरह से, एक बार आगे से इन चारों फंदों पे सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक फंदा बनाएंगे, चार के दो फंदे। फिर से देखिए दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, चार फंदों पे सिलाई डालेंगे। दो फंदे हैं और दो लूप है, इस तरह से टोटल ये चार फंदे हैं। चार का एक पीछे से बनाएंगे, फिर चार का एक आगे से बनाएंगे। इस तरह से धागा अपनी तरफ करके लास्ट में दो उल्टे और स्टिच सीधा। तो इस तरह से ये यहाँ पे पांचवी सिलाई पूरी हुई। छठी सिलाई बनाएंगे उल्टी तरफ से। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे। अब जो फंदा जैसे दिखाई देगा उसे हमने वैसे ही बनाना है। दो सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। अब इन्हीं चार फंदों को रिपीट करना है, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे और दो उल्टे।
दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। लास्ट में दो सीधे और स्टिच उल्टा। इस तरह से यहाँ पे ये छठी सिलाई पूरी हुई और ये डिज़ाइन भी हमारा छः सिलाई में पूरा हो जाता है। देखिए इस तरह से। फिर से हम यहाँ पे जो है ना पहली सिलाई लगाएँगे, दो सीधे दो उल्टे, इस तरह से जो जैसे हमने यहाँ पे बनाई है पहली सिलाई वैसे ही हम यहाँ पे बनाएँगे। पहली सिलाई से और छठी सिलाई तक इसे बार बार रिपीट करते हुए जाएँगे। तो देखिए जैसे जैसे हम इसे ज़्यादा बनाते हैं ये डिज़ाइन हमारा इस तरह से विजिबल होता जाता है। तो बनाइए इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।